तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के मोबाइल में एक प्री इंस्टॉल फीचर होता है जिसका नाम है Strong protection. देखा होगा, जिसका मैंने आप स्क्रीनशॉट देखते हुए मैंने थंबनेल पे लगा के रखा है। दोस्तों ये क्या होता है Strong protection और एक्चुअल में इसका यूज़ क्या है और कैसे इसको इनेबल कर पाएंगे, कैसे डिसेबल कर पाएंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों ये होता क्या है दोस्तों, इसमें ये फ़ायदा रहता है अगर आपने इसको इनेबल करके रखा है, उसके बाद अगर आप मोबाइल को स्विच ऑफ कर लेते हैं और अगर कोई, कोई आपके मोबाइल को एक्सेस करता है तो अगर वो किसी चीज़ से कनेक्ट करता है अपने सिस्टम से या कहीं भी कनेक्ट करता है तो वो आपके डेटा को एक्सेस नहीं कर पाएगा, क्योंकि आपने स्ट्रॉन्ग, Strong protection को इनेबल करके रखा है। उसमें क्या होता है कि उस, उस अगर आपका मोबाइल ऑफ है तो वो आपके डेटा को इनकर्व फॉर्म में कर देता है, जिसको कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता डायरेक्ट प्लग इन करके। जब तक आप उन जब तक उन सामने आप अपने मोबाइल में अपना पासवर्ड इंस्टॉल नहीं करेंगे, जब तक वो डिकोड नहीं होगा या डेटा जो भी आपके ऐप्स है वो डिकोड नहीं होगा या डिक्रिप्शन नहीं होगा जिसको कोई एक्सेस कर सके। तो ये एक्चुअल में इसका यूज़ होता है दोस्तों। इसको यूज़ कैसे करते हैं और मैं आपको, आपको डेमो करके बताने वाला हूँ, आपको दोनों का फ़र्क लग जाएगा इनेबल और डिसेबल करने के बाद कैसे इसका फ़र्क होता है। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, ये ऑप्शन आपको मिलेगा सेटिंग में जाके। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है biometrics and security में। बायोमेट्रिक सिक्योरिटी में जाने के बाद आप नीचे जाएंगे, यहाँ पर जाना है अदर सिक्योरिटी में, एंड then सबसे नीचे आपको मिलने वाला होगा डाटा प्रोटेक्शन के नीचे Strong protection आपको दिख रहा होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर लिखा भी हुआ है encrypt your phone using, using your secure lock pattern pin और password after restarting your need to unlock your phone. ये यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है, तो मैं आपको दोनों का फ़र्क बता दे रहा हूँ। इसको पहले मैं कर लेता हूँ ऑफ। ऑफ या ऑन करने के लिए आपको हर बार यहाँ पर अपना पिन या पैटर्न या पासवर्ड जो भी आपका होगा आपको यहाँ डालना होगा। उसके बाद यह ऑफ हो गया है। अब मैं इसको बता देता हूँ यूज़ करने के लिए। पहले मैं कर लेता हूँ मोबाइल को रिस्टार्ट ऑफ करने के बाद। तो जैसा कि मैंने बताया, अगर अब मैंने इसको ऑफ कर लिया, ऑफ करने के बाद जब ये मोबाइल रीस्टार्ट होगा, रीस्टार्ट होने के बाद जैसे ही मैं अपना पिन, पैटर्न या पासवर्ड डालूंगा, उसके बाद ये मोबाइल बहुत फास्टली क्विकली पैटर्न या पिन डालने के बाद इजीली रन होने लग जाएगा और क्विकली अनलॉक हो जाएगा। अगर मैंने Strong protection को ऑन करा होता और उसके बाद मैंने मोबाइल को ऑन करने के बाद पिन, पैटर्न या पासवर्ड डालूंगा तो वहाँ पर ऑन लॉक होने अनलॉक होने पे थोड़ा टाइम लगेगा। मतलब अनलॉक होने के बाद भी जो स्क्रीन आएगी ना, वो स्क्रीन आने में थोड़ा टाइम लगता है। तो ये होता है मेजर डिफरेंट। तो आपको अभी पता लग जाएगा, जो कि फर्स्टली मैंने इसको कर लिया मोबाइल को रीस्टार्ट Strong protection को ऑफ करने के बाद। तो थोड़ा सा टाइम लेता है ये रीस्टार्ट होने में। आपको पता होगा मोबाइल जितनी आपकी मोबाइल की स्पीड है तो उसके हिसाब से चलता है। ये जो Strong protection वाला ऑप्शन है ये नॉक सिक्योरिटी से रिलेटेड है। अगर आपके मोबाइल में नॉक सिक्योरिटी नहीं है तो शायद ये ऑप्शन आपके पास ना हो। तो आप देख सकते हो दोस्तों मोबाइल हो चुका है मेरा रीस्टार्ट। रीस्टार्ट करने के बाद जैसे ही मैं यहाँ पर यहाँ पर सबसे रीस्टार्ट करने के बाद आपका फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक पूरी तरह से हट जाता है। सिर्फ फर्स्टली आपको यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा या फिर बोल सकते हैं अनलॉक करना पड़ेगा पिन, पासवर्ड या फिर आपका पैटर्न के साथ। तो आप देख सकते हैं ये अनलॉक हो गया। यहाँ पर मुझसे मांग रहा है यूज़ पिन आफ्टर रीस्टार्ट। जैसे ही मैंने अपने यहाँ पर रिस्टार्ट करूँगा, अपना पासवर्ड डालूंगा, जैसे ही मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डालूंगा तो आप देखेंगे मेरा मोबाइल बहुत ईजिली अनलॉक हो गया और मैं अच्छी चीज़ें यहाँ पर कुछ भी चीज़ एक्सेस कर सकता हूँ। ऊपर भी देखेंगे कोई नोटिफिकेशन नहीं चल रही और ये अनलॉक हो चुका है। बट अगर मैं अब इस ऑप्शन को इनेबल करता हूँ सेटिंग में जाके, सेटिंग में जाने के बाद मुझे जाना है वापस biometrics and security में, वहाँ जाने के बाद मुझे नीचे जाना है यहाँ पर अदर सिक्योरिटी में, एंड then वहाँ नीचे जाना है डाटा प्रोटेक्शन में Strong protection के लिए। यहाँ पर मुझे वापस उसको ऑन करने के लिए अपना पिन, पैटर्न या पासवर्ड जो भी डालना रहेगा। उसके बाद आप देखेंगे ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, इनेबल हो चुका। अब मैं कर लेता हूँ मोबाइल को रीस्टार्ट, तो आपको दोनों में फ़र्क एग्जैक्ट तभी पता लगेगा। तो ये करता क्या है, इसका मेन यूज़ ये है कि अगर आपका मोबाइल कहीं लैब चोरी हो जाए या कोई आपके पे हाफ में आपका मोबाइल को एक्सेस करना चाहता है ऑफ मोबाइल करके, तो वो एक्सेस नहीं कर सकता। अगर कर भी लेगा तो वहाँ पर जो डेटा रहेगा पूरा इनक्रप्ट फॉर्म में रहेगा, ऐप्स रहेंगी पूरी इनक्रप्ट फॉर्म में रहेगी, कोई भी उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो मेन यूज़ इस इसका ये है Strong protection का, जो कि मैंने आपको बताया, वहाँ पर लिखा भी रहता है कि डाटा इनक्रप्ट होके ये फॉर्म में सेव होता है। तो जब Strong protection ऑन होने के बाद मोबाइल ऑन होता है, रीस्टार्ट होता है, जब आप मोबाइल को फर्स्ट बार अनलॉक करते हैं तो वो इनक्रप्ट डेटा को डिक्रिप्ट करता है ताकि आपका जो ओरिजिनल फॉर्मेट में डेटा है वो वापस आपको वहाँ पर रिकवर हो जाए। तो इसलिए जो अनलॉक होने का टाइम है वहाँ थोड़ा फास्ट, थोड़ा सा स्लो हो जाता है, बोल सकते हैं कि थोड़ा स्लो हो जाता है क्योंकि बैकग्राउंड में प्रोसेस चलने लग जाती है। तो ये फ़र्क रहता है दोनों में। अब देख सकते हैं दोस्तों ये मेरा मोबाइल हो चुका है रीस्टार्ट Strong protection में। अब मैंने यहाँ पर जैसे ही अपना मोबाइल का पासवर्ड डाला तो आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले आपको दिख रहा है फ़ोन इज़ स्टार्टिंग. यहाँ पर उस वाले पे नहीं आया था ऑफ करने पर, तो इसका मतलब पीछे कुछ ना कुछ डिक्रिप्टेड चल रहा है। उसके बाद ऊपर भी देखेंगे आपको एक अलग से नोटिफिकेशन भी दिख रही है जो कि बैक में काम भी कर रही है। आप देख रहे हैं वो phone is started get app. आप ऊपर आप देखिएगा अभी कोई आइकन जो दिख रहे हैं ना आपको वाईफाई और ये साउंड के, ब्लूटूथ के, अभी देखेंगे एकदम से पूरे डार्क होंगे ब्लू, और उसके बाद मोबाइल आपका सही हो जाएगा। तो थोड़ा देखिए अभी देख रहे हैं आपको, तो ये Strong protection में ही होता है। अब ये पूरी तरह से मोबाइल ऑन हो चुका है, आप इजीली इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो दोनों में मैंने आपको बता दिया यूज़ करने का। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।